ओम नमस्ते जी। संपूर्ण भारतवर्ष में और विश्व में सनातन वैदिक धर्म की स्थापना में महर्षि दयानंद सरस्वती जी का बहुत ही अमूल्य योगदान है। शुद्ध सनातन और प्राचीन भारतीय हिंदू आर्य धर्म जो है, उसके मूल स्वरूप को प्रचारित और प्रसारित करने में महर्षि दयानंद सरस्वती का अमूल्य योगदान और सहयोग रहा। उन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नाम से एक पुस्तक की रचना की थी। 1875 में उन्होंने आर्य समाज के नाम से एक सनातन वैदिक धर्म संस्थान की स्थापना की थी। सत्यार्थ प्रकाश में संपूर्ण धर्मों का उदय कैसे हुआ, विश्व में उनको कैसे प्रचारित और प्रसारित किया गया, उनकी अंदरूनी क्या कमियाँ हैं जिससे समाज का पतन हो रहा है, भारतीय सनातन धर्म में क्या कमियाँ, क्या भ्रांतियाँ, अंधविश्वास, पाखंड और मान्यताओं ने जन्म लिया, जिससे समाज में क्या प्रभाव पड़ा, उनका सारगर्भित विवेचना विश्लेषण किया गया है इस ग्रंथ में। इस ग्रंथ को पढ़ने के बाद में कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में कभी भी धर्म परिवर्तन नहीं करेगा। सर्वप्रथम तो इसका यही प्रभाव पड़ेगा। दूसरा प्रभाव, इस ग्रंथ को पढ़ने के बाद में व्यक्ति को सत्य असत्य का ज्ञान होगा, उसके अंतर्मन में, अंतः चेतना में सत्य का प्रकाश होगा। वह अंधविश्वास, पाखंड और अंध मान्यताओं से पूर्णतया मुक्त हो जाएगा। शुद्ध स्वरूप को, शुद्ध ज्ञान को प्राप्त करेगा। भारतीय सनातन धर्म के समस्त धर्म ग्रंथों का मूल स्वरूप क्या है, मूल मान्यता क्या है, मूल विचारधारा क्या है, उसका इसमें प्रकाशन किया गया है। आपको इस ग्रंथ को पढ़ना चाहिए, चिंतन और मनन करना चाहिए। भारतवर्ष में इस समय देखने में आ रहा है कि अधिकतर लोग धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, धर्मांतरण हो रहा है। इस पुस्तक ने भारतवर्ष में धर्मांतरण को एक अडिगता के साथ में रोकने का प्रयास किया है। धर्म परिवर्तन के प्रति लोगों को जागृत करने का प्रयास किया है। लोगों को अपने मूल धर्म के सत्य, सर्वहितकारी और विश्व कल्याणकारी सिद्धांतों से परिचित कराने का कार्य किया है। अतः आप अपने मूल स्वरूप को जानें, समस्त शास्त्रों के सत्य को जानें, इसलिए आपको सत्यार्थ प्रकाश को पढ़ना चाहिए, इसका प्रचार और प्रसार करना चाहिए। आप सभी से निवेदन है कि आप इस ग्रंथ को वेद ऋषि डॉट कॉम पर से ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं और किसी आर्य समाज मंदिर या संस्था के स्थान से आप इसको खरीद सकते हैं। आपको इस ग्रंथ को पढ़ने के बाद में हिन्दू धर्म में फैली हुई अंधविश्वास, अंध मान्यताओं से तो मुक्ति मिलेगी ही मिलेगी। अन्य धर्म जो ईसाई धर्म, मुस्लिम धर्म और जैन धर्म, फारसी धर्म, जितने भी धर्म हैं, उन समस्त धर्मों का विकृत अंधविश्वास, मान्यताएँ, भ्रांतियाँ और कमियों का भी आपको दिग्दर्शन होगा और उनसे परिचित होकर के आप अपने सत्य स्वरूप, अपने मूल धर्म, जिसको हम सनातन वैदिक धर्म कहते हैं, उस पर आपको गर्व होगा, गौरव होगा। अतः आपको अपने धर्म की कमियाँ, आडंबर, अंध मान्यताओं का पूर्णतया विश्लेषण और जांच करते हुए अपने धर्म के मूल सिद्धांतों का पालन करना चाहिए, उनको प्रचारित और प्रसारित करना चाहिए। आप सभी से निवेदन है कि आप सत्यार्थ प्रकाश पढ़ें, पढ़ाएं, इसको प्रचारित और प्रसारित करें। धन्यवाद।